दर्शक भी नमस्कार, मैं हूं आचार्य रामकृष्ण शास्त्री और आपका प्रिय यूट्यूब चैनल Astrologer Expert में आपका स्वागत है। मुझे कई प्रकार के वीडियो मिला है, सॉरी मुझे कई प्रकार के मैसेज मुझे मिला है कि हम मकान के मुख्य द्वार का निर्माण कर रहे हैं, तो मुख्य द्वार का निर्माण करते समय हमें किन किन चीज़ों का विशेष तरीके से हमें ध्यान रखना चाहिए, उनके बारे में हमें विशेष तरीके से जानकारी प्रदान करें। तो इसलिए आज मैं इस वीडियो लेकर उपस्थित हुआ हूँ और वास्तु संबंधी जो भी जानकारी हैं और गहन जो जानकारियाँ हैं, मैंने इससे पहले भी वीडियो के माध्यम से अपलोड किया है, तो आप हमारे वाल में जाकर यूट्यूब चैनल के अंदर जाकर भी आप इस प्रकार के जो वीडियो है वो आप ज़रूर आप सर्च कर सकते हैं, ज़रूर आप वहाँ जाकर वीडियो देख सकते हैं। तो वास्तु के हिसाब से मुख्य द्वार का निर्माण करते समय विशेषकर हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। जब हम मकान निर्माण करते हैं तो मकान निर्माण में मुख्य द्वार मकान का अभिन्न अंग में से एक माना जाता है। जब भी आप मकान निर्माण करेंगे, मुख्य द्वार ही अगर आपका गलत है तो आप अंदर के वास्तु कितने भी आप सूचांक से बनाएं, परंतु आपका वास्तु के हिसाब से अत्यधिक खराब ही माना जाएगा, क्योंकि वास्तु के लिए मुख्य द्वार का निर्माण करते समय अगर आपने सहजता नहीं बरता, सावधानियां नहीं बरत पाए, तो आपको मकान के अंदर कोई भी दोष ना हो तब भी वो आपको मकान के अंदर सभी प्रकार दोष का आगमन कराता है। इसलिए वास्तु के हिसाब से मुख्य द्वार का निर्माण अवश्य करना चाहिए। तो मुख्य द्वार का निर्माण करते समय ध्यान रहे, कभी भी मुख्य द्वार का आपका बजट कितना भी खराब हो, मुख्य द्वार का निर्माण करते समय पुराना लकड़ी अथवा पुराना मुख्य द्वार लाकर कभी नहीं लगाना चाहिए। अगर ये चीज़ करते हैं तो दूसरे घर की दरिद्रता के साथ में पुराना चीज ला हुआ चीज का घर से घर को उत्पन्न अथवा ऊर्जा को उत्पन्न करने की जो सामर्थ्य मुख्य द्वार में होना चाहिए वो चीज़ नष्ट ही मिलेगा। इसलिए सदैव मुख्य द्वार का निर्माण करते समय नया चीज़ का ही प्रयोग करना चाहिए, नया चीज़ ही अथवा नया मुख्य द्वार ही आपको लगाना चाहिए। हो सकता है मकान आप अगर आप नया बना रहे, पुराना तोड़कर अगर नया बना रहे तो उसी क्षेत्र पे आप मुख्य द्वार आप लगा सकते हैं, परंतु मुख्य द्वार आपको अवश्य नया लगाना चाहिए। मुख्य द्वार को आपको अवश्य आपको चेंज कर देना चाहिए। इसके अलावा मकान के अंदर मुख्य और कोई भी आप द्वार लगा रहे हैं तो उनमें इन चीज़ों का परिभाषित करने की आवश्यक नहीं रहेगा, तो अंदर जाकर आप जरूर लगा पाएंगे।
तो मुख्य द्वार अगर का निर्माण अगर आप करते हैं तो ध्यान रहे कि आजकल मैं देखता हूँ मुख्य द्वार का निर्माण करते हैं तो अलग अलग प्रकार से जो डिजाइन बनाते हैं उसके कारण मुख्य द्वार में बहुत सारे दोष जो है देखने को मिलता है। एक तो मुख्य द्वार का निर्माण करते समय ध्यान रखना कि ऊपर का चकोर और नीचे का जो लंबाई होगा ये चीज़ कभी बराबर नहीं होना चाहिए। चारों तरफ से कभी भी एंगल बराबर नहीं होना चाहिए। अगर इस प्रकार के होता है तो ये बहुत बड़ा दोष माना जाता है, जिससे परिवार में किसी भी कार्य करने के लिए जाएंगे तो वह भ्रम की अवस्था उत्पन्न होता है और आप हम कोई भी कार्य करेंगे तो सहजता से हम वो कार्य को संपन्न नहीं कर पाएंगे। इसलिए मुख्य द्वार का निर्माण करते समय ऊंचाई अधिक होना जरूरी होता है, तभी जाके आपको कोई भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता जो है वो अर्जित जरूर होगा। तो उसके अलावा जब भी आप मकान के जो द्वार का निर्माण करेंगे तो निर्माण करते समय मुख्य द्वार का जो पलटा पल्ला है इस तरीके से लगाना चाहिए कि वो अंदर की तरफ खुले। ध्यान रहे कभी भी मुख्य द्वार लगाते समय सिंगल पल्ला नहीं लगाना चाहिए। अगर सिंगल एक जो, जो पल्ला होता है वो वाला लगाने के जो परंपरा है आजकल चल रहा है, तो ये चीज़ कभी नहीं होना चाहिए। मुख्य द्वार बनाते समय उसमें दो पल्ले अवश्य होना चाहिए, सिंगल पल्ला नहीं होना चाहिए। और मकान के अंदर कोई भी आप द्वार का निर्माण कर रहे हैं तो वहाँ आप जो है आ, सिंगल आप लगा सकते हैं, लेकिन मुख्य द्वार पर सिंगल जो आ, पल्ला होगा वो आप नहीं लगा सकते। तो मुख्य द्वार का निर्माण करते समय मुख्य द्वार के बिल्कुल सामने किसी प्रकार का पिलर, बीम अथवा कोई भी चीज़ आपके सामने नहीं होना चाहिए। जैसा बीम होता है अथवा कोई पिलर लगा होता है अथवा कोई दीवार जाके वहाँ जाके ख़त्म होता है, तो इस प्रकार की अगर चीज़ें अगर यहाँ है अगर आपके सामने, तो कार्य के लिए बाधा के साथ में घर का जो मेन आदमी होता है उनके लिए दीर्घायु में समस्या उत्पन्न करता है, आयु संबंधी समस्या उत्पन्न के साथ में कोई भी कार्य करेंगे आपको उसमें समस्या जो है वो अर्जित करता है, या फिर घर का जो मेन कमाने वाला व्यक्ति है वो बीमार होकर घाट खाट में पड़ जाता है। तो इसलिए इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखें। रही दूसरी बात, घर से बाहर निकलते समय अगर सामने इसी प्रकार के थमले हो और बिजली के खंभा हो अथवा किसी का मकान का जॉइंट उसके सामने आ रहा हो, तो वहाँ भी आप लोगों को सावधानी अवश्य आपको बरत लेना चाहिए। और मुख्य द्वार के सामने किसी प्रकार की त्रुटि चीज़ नहीं होना चाहिए, खंडर नहीं होना चाहिए और कोई जो पानी का ठहराव के लिए कोई नहर वगैरह नहीं होना चाहिए। अगर इस प्रकार के है तो मुख्य द्वार पर आप क्रिस्टल का बॉल अथवा हनुमान जी की तस्वीर अथवा विघ्न विनायक गणेश जी का आगे अथवा पीछे दोनों तरफ करके गणेश जी का आप तस्वीर आप जरूर लगा सकते हैं, अथवा क्रिस्टल का बॉल आप मुख्य द्वार के सामने लटका सकते हैं, जिससे सामने की जो बाधाएं हैं उस बाधा को प्रतिबिंब के रूप में भी कार्य करता है। और अगर इस तरीका से है, अगर आप उसको अपने हिसाब से अगर परिणत कर सकते हैं तो उस पर ले जाके कोई फ्लैश बोर्ड लगा सकते हैं आप, अथवा उनको ढकने के लिए कोई भी आप जो है आप उसमें किसी प्रकार कोई भी चीज़ अगर आप कर सकते हैं, अगर करने का अगर सामर्थ्यवान है तो उसमें आप दीवार भी बना दे सकते हैं लंबे, ताकि सामने कोई बीम अथवा जॉइंट ना पड़े अथवा कोई खंबा अथवा पिलर ना रहे, तो ये चीज़ का भी आप अवश्य ध्यान रखेंगे।
तो मकान निर्माण करते समय, मुख्य द्वार निर्माण करते समय यही चीज़ों का आपको समावेश अथवा ध्यान रखने योग्य चीज़ आपके लिए यही है। हस्तपिता आज कितना ही क्या समस्या है और क्या जिज्ञासा है आपको कमेंट्स ज़रूर करेंगे। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, मित्र पर शेयर करें। क्या समस्या है, क्या चीज़ आप जानकारी चाहते हैं, किस प्रकार के वीडियो का रिक्वायरमेंट आपके अंदर है, वो चीज़ अगर आप यूट्यूब के माध्यम से अथवा व्हाट्सएप के माध्यम से अगर आप हमें प्रस्तुत करने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है आपके लिए अगला जो वीडियो होगा आपका कामनार्थ ही आपका वीडियो हो सकता है। तो संपर्क सूत्र आप नोट कर सकते हैं, double eight double nine double zero double seven और फाइव जीरो। वास्तु संबंधी अथवा घर में कोई भी किसी प्रकार की कोई भी समस्या अगर आपके सामने है तो उन समस्या से अगर जूझ रहे हैं और उन समस्या से निदान चाहते हैं तो आप निश्चिंत होकर आप हमें संपर्क कर सकते हैं।